हम बात करेंगे मुंडावर की, जो कि अलवर लोकसभा क्षेत्र के तहत ये सीट आती है और उसमें क्या स्थिति बन रही है, क्या बीजेपी की रणनीति कामयाब होगी या कांग्रेस ने जो दाव खेला है वो कामयाब हो गई, कांग्रेस का दाव कामयाब होगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल तीन लाख के मतदाता वाले इस विधानसभा क्षेत्र में अनुसूचित जात की ठीक ठाक आबादी है, सोलह सत्रह परसेंट बताया जाता है, लिहाजा स्वाभाविक है कि उनका सी ज़्यादा होगा। यदि हम बात करें कि इस बार क्या सीन उभरने वाला है, तो इस बार वहाँ पे भाजपा ने उतारा है मंजीत धर्मपाल को अपना प्रत्याशी बनाया है, जो कि पूर्व विधायक धर्मपाल चौधरी के बेटे हैं। उनका भी हाल ही में निधन हो गया था, तो एक तरह से उसने सहानुभूति कार्ड खेलने की कोशिश की है। कांग्रेस से टिकट न मिलने पर Lalit Yadav बसपा से उतरे हैं। कांग्रेस ने जो है इस सीट को, यानी कि मुंडावर सीट को आ, समझौते के तहत शरद यादव की पार्टी को दे दिया है, जिस और शरद यादव की पार्टी ने यहाँ से Bharat Yadav को मैदान में उतारा है और यहाँ जाट यादव में वोट बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आ, ऐसी दूसरी जातियों की निर्णायक भूमिका है। मुंडावर में कुल 22 प्रत्याशी हैं, 11 विभिन्न दलों के हैं, तो 11 जो है निर्दलीय है। और यदि पिछले चुनाव की बात करें तो यहाँ पे 2013 में जो है धर्मपाल चौधरी, बीजेपी के धर्मपाल चौधरी ने जो है मेजर ओपी यादव कांग्रेस को हराया था, उनको इक्यासी हज़ार के आसपास वोट मिले थी, तो जबकि मेजर यादव को जो है लगभग बावन हज़ार तीन सौ इक्यासी वोट मिले थे। ठीक इसी तरह से 2008 के रिजल्ट में मेजर ओपी यादव को सत्तावन हज़ार के आसपास वोट मिले थे और बीजेपी के वही धर्मपाल चौधरी को तिरपन हज़ार के आसपास वोट मिले थे और इस तरह से आ, मेजर ओपी यादव जीतने में कामयाब हो, हो गए थे। यानी कि एक तरह से यहाँ पे एक बार बीजेपी तो एक बार कांग्रेस की जीत होती रही है। तो इस तरह से इस सीट का कुछ इक्वेशन बन रहा है और इस बार जो बागी उम्मीदवार उतरे हैं उससे ज़रूर चैलेंज बढ़ गया है, क्योंकि जो है वो कांग्रेस से बगावत करके Lalit Yadav बसपा से उतरे हैं। तो अब देखते हैं कि यहाँ का रिजल्ट क्या होता है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।